हरे कृष्णा, आप देख रहे हैं True Media का ज्योतिष विज्ञान। श्री राम की अयोध्या सज रही है, नगर व गली गली भी चमकाए जा रहे हैं। उत्सव का माहौल है क्योंकि सदियों के इंतजार के बाद अयोध्या में मंदिर में रामलला विराजेंगे। 22 जनवरी को अयोध्या के राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। इस आयोजन में पीएम नरेंद्र मोदी मुख्य यजमान हैं। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ ट्रस्ट के मुताबिक यह ऐतिहासिक मौका है जिसका इंतजार देश की करोड़ों की जनता को कई दशक से हो रहा है। विश्व हिंदू परिषद ने उन्नीस सौ नवासी में राम मंदिर आंदोलन शुरू की थी। इसके बाद ही राम मंदिर देश की राजनीति का हिस्सा बन गया। 6 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को बाबरी मस्जिद ध्वस्त होने के बाद राम मंदिर का मामला अदालत में पहुंचा। 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने ऐतिहासिक फैसला सुनाया। सूर्यवंशी राजा राम की नगरी अयोध्या में जगह-जगह सूर्य स्तंभ लगाए जा रहे हैं। मंदिर परिसर में कांस्य की बनी विशाल जटायु प्रतिमा भी लगाई गई है। मर्यादा पुरुषोत्तम श्री राम एयरपोर्ट रोशनी से जगमगाने लगा है। सबसे पहले यहाँ से दिल्ली और अहमदाबाद के लिए फ्लाइट सेवा शुरू करनी तैयार की गई है। हाईटेक अयोध्या रेलवे स्टेशन देखते ही बन रहा है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा के बाद पूरे देश से श्रद्धालुओं का आना बढ़ जाएगा, इसलिए जगह-जगह मल्टी लेवल पार्किंग भी बन रही है। यहाँ इलेक्ट्रिक वाहनों को चार्ज करने की सुविधा भी रहेगी। एयरपोर्ट के अलावा अयोध्या में भक्ति पथ, रामपथ, जन्मभूमि पथ, धर्म पथ आदि का लोकार्पण भी होना है। रामलला की प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए थाईलैंड के राजा ने वहां की मिट्टी भेजी है। कंबोडिया से सुगंधित हल्दी आई है। इसके अलावा जोधपुर से 600 किलोग्राम गाय का घी और जनकपुर से मिथिला आर्ट पेंटिंग भेजी गई है। इस पेंटिंग में माता सीता के धरती की गोद से जन्म से लेकर उनका प्रभु राम से विवाह तक के प्रसंगों को दर्शाया गया है। 22 जनवरी 2024 को अयोध्या में राम मंदिर में रामलला की प्राण प्रतिष्ठा होगी। रामलला की मूर्ति कर्नाटक और राजस्थान के पत्थरों से बनी है। दरवाजे और खिड़कियों की लकड़ियां महाराष्ट्र के बल्लाल शाह से लाई गई हैं। दरवाजों और खिड़कियों पर नक्काशी हैदराबाद के मजदूरों ने की। देश भर की पवित्र नदियों और कुंडों से लाए जल से होगा रामलला का अभिषेक। वर्ष 2025 में पूरी तरह बनकर तैयार हो जाएगा भव्य राम मंदिर। 9 नवंबर 2019 को सुप्रीम कोर्ट ने राम मंदिर के पक्ष में फैसला सुनाया था। दोस्तों, ये जानकारी आपको कैसी लगी? हमें आपकी भावपूर्ण कमेंट्स का इंतजार है। हरे कृष्णा।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।